हेलो दोस्तों, चलिए आज हम क्रोशिया के design बनाएंगे। इस design में क्या आप जो भी चाहे बना सकते हैं। baby blanket बना सकते हैं, टीवी कवर बना सकते हैं, कुशन कवर बना सकते हैं। तो design हम शुरू करते हैं। पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो बनाने के लिए देखिए हम यहाँ पर पहले चेन करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। हम यहाँ पर ट्वेंटी फाइव चेन कर रहे हैं। आप लोग को जितना साइज में चाहिए उस हिसाब से आप ये चेन लंबा कर सकते हैं। आप लोग हम यहाँ पच्चीस किए चेन, उसके बाद से हम फिर एक्स्ट्रा चेन कर रहे हैं, एक दो तीन, एक और कर ले चार, चार चेन कर लेंगे एक्स्ट्रा, यानी टोटल मेरा ट्वेंटी नाइन चेन हो गया यहाँ से यहाँ तक पूरा पूरा। अब चार चेन किए हैं, यहाँ पर फोर चेन ये छोड़ के पूरा ये यहाँ पर हम ऐसे डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर यहाँ पर एक चेन करेंगे, अब यहाँ पर एक ये छोड़ देंगे, यहाँ पर बनाएंगे डबल क्रोशिया। फिर एक चेन करेंगे, फिर एक चेन ये छोड़ेंगे, दूसरे वाले पर हम ऐसे फिर बनाएंगे डबल क्रोशिया। एक एक स्किप करते जाएंगे हम और एक चेन करेंगे, फिर एक छोड़ेंगे, फिर इस पे बनाएंगे। बहुत ही इजी design है ये, आसानी से कोई भी बना सकता है। फिर एक चेन करेंगे, फिर इसके बगल वाला नेक्स्ट वाला छोड़ेंगे और उसके नेक्स्ट में बनाएंगे। देखिए फिर चेन, फिर वन स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाले में बनाएंगे। तो ऐसे बनाते हुए हम यहाँ तक बना ले रहे हैं। तो हमने यहाँ से यहाँ तक पूरा फिफ्टीन ये बना लिया डबल क्रोशिया। अब उसके बाद हम यहाँ पर एक दो तीन, थ्री चेन करेंगे, दूसरी साइड घूम जाएंगे, बैक साइड घूम के फंदे लेंगे और जो ये चेन बनाए हैं इसमें हम पफ बनाएंगे ऐसे, एक दो तीन चार, फोर टाइम हम धागे को खींचेंगे ऐसे, फिर इसके नीचे से ऐसे निकालेंगे, ये बांध लेंगे। फिर यहाँ पर हम एक चेन करेंगे, वन चेन करके फिर नेक्स्ट वाले में बनाएंगे यहाँ पर एक दो तीन चार, फिर फोर टाइम, फिर इसके नीचे से निकालेंगे, ये बांधेंगे, फिर वन चेन करेंगे, फिर फंदे लेंगे। फिर नेक्स्ट वाले में जो एक एक चेन मिडिल में किए हैं सब में हमें बनाना है ऐसे।
एक एक चेन करना है और ऐसे फोर टाइम हम धागे को खींच के पफ बना रहे हैं। फिर ऐसे, फिर वन चेन, फिर सेम चीज़ें। तो यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट करते हैं। तो देखिए हमने पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरा ये फोर्टीन यानी चौदह पफ हम बनाए हैं ऐसे, बीच बीच में एक एक चेन किए हैं। ये नीचे पंद्रह बनाए थे, इसके बीच बीच में हमें बनाना है। तो यहाँ से यहाँ तक चौदह पफ ये बना पूरा पूरा। अब उसके बाद से हम यहाँ पर दूसरा कलर लेंगे और ये लेके पहले इसमें नॉट ऐसे लगाएंगे और इसे हम इस धागे में से ऐसे निकाल लेंगे और इस धागे को ऐसे खींच देंगे। अब यहाँ पर एक दो तीन, तीन चेन करेंगे और एक चेन एक्स्ट्रा करेंगे हम, फोर चेन यहाँ पर कर लेंगे। फंदे लेंगे और जो एक एक चेन किए हैं इसमें हमें फिर से डबल क्रोशिया ऐसे बनाना है। फिर एक चेन, फिर ये बगल वाला है इसके यहाँ पर पफ के बगल में एक चेन, फिर यहाँ पर एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर इसके बगल में एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर इसके बगल में एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, यहाँ से ऐसे बनेगा। तो हमने यहाँ से यहाँ तक बनाया। फिर देखिए इधर जो तीन चेन किए हैं ये पफ के बगल में, इसमें भी ऐसे बना लेंगे। ऐसे यहाँ से यहाँ तक चौदह हुआ पूरा ये डबल क्रोशिया। और ऐसे फंदे लेके और जो ये चेन किए हैं इसमें भी एक ऐसे डबल क्रोशिया बना लेंगे तो पूरा पंद्रह हो जाएगा। जैसे नीचे है पंद्रह वैसे यहाँ पर भी पंद्रह हो जाएगा। उसके बाद फिर एक दो तीन और एक चार, चार चेन करेंगे, फिर दूसरे साइड घूम जाएंगे, फंदे लेंगे और फिर इसमें जो ये एक एक चेन का है इसमें फिर से पफ बनाएंगे हम ऐसे, एक दो तीन चार, फोर टाइम, फिर धागे को खींचेंगे, फिर बनाएंगे, फिर एक चेन करेंगे, फिर दूसरा वाला ये है इसमें बनाएंगे, दो तीन चार, फिर ऐसे निकालेंगे, बांधेंगे, फिर एक चेन करेंगे, फिर उसके बगल वाले में बनाएंगे ऐसे, एक दो तीन चार, फिर ऐसे, फिर एक चेन, फिर इसके बगल में एक दो तीन चार, ऐसे एक चेन करना है, एक पफ करना है। हर एक में हमें पफ फिर बना लेना है जितना बनाए हैं सब में। तो देखिए फिर ऐसे बनाते हुए पूरा फोर्टीन यानी चौदह फिर हम यहाँ से यहाँ पफ बना लिए हम। उसके बाद से फिर ये वाइट कलर है, ये ऐसे लेंगे, इसमें से ऐसे निकालेंगे देखिए, और ये धागे को खींचेंगे, फिर इसे एक दो तीन चार फोर चेन करेंगे। फोर चेन करके फिर सेम चीज़ें हमें बनाना है, फंदे लेंगे और फिर एक एक चेन का जिसमें है यहाँ पर हमें एक एक ऐसे डबल क्रोशिया बनाना है, एक चेन एक डबल क्रोशिया, एक चेन एक डबल क्रोशिया, ऐसे बनाना है फिर से।
देखिए, फिर एक चेन, एक डबल क्रोशिया ऐसे, फिर यहाँ तक बनाएंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक पूरा बना लेंगे। फिर इधर जो चेन है इसमें फिर लाके हम डबल क्रोशिया एक बनाएंगे और उसके बाद फिर एक दो तीन चार फोर चेन करेंगे, फिर दूसरे साइड घूमेंगे, फिर जो चेन है इसमें पफ हम बनाएंगे ऐसे, एक दो तीन चार, फोर टाइम धागे को खींचेंगे, बनाएंगे ऐसे। फिर एक चेन करेंगे, फिर उसके बगल वाले में बनाएंगे एक दो तीन चार, फिर इसमें से ऐसे निकालेंगे, बांधेंगे, फिर एक चेन करेंगे। तो ऐसे फिर से हम यहाँ से यहाँ तक फिर पफ बनाएंगे, फिर वहाँ से फिर हम येलो कलर लगाएंगे, फिर वाइट लगाएंगे, फिर येलो लगाएंगे। तो फर्स्ट ये ये पंद्रह पंद्रह बनेगा, ये चौदह चौदह बनेगा, पफ चौदह बनेगा और डबल क्रोशिया पंद्रह बनेगा। तो ऐसे अपने साइज़ के हिसाब से जितना बड़ा चाहे जितना चौड़ा चाहे ऐसा बना सकते हैं हम लोग। तो हम और बना लेते हैं। तो देखिए हमने ऐसे बनाते हुए यहाँ तक बनाया, एक चेन करके फिर लास्ट में यहाँ पर हम ऐसे एक दो तीन चार ऐसे निकालेंगे, बांधेंगे। उसके बाद इसे हम बांध के ऐसे कट कर लेंगे यहाँ पर, और इस धागे को हम बैक साइड लगा लेंगे। ऐसे येलो वाला भी हम यहाँ कट करके और इसको बैक साइड हम लगा लिए हैं। और उसके बाद वाइट वाला ऐसे बनाए। देखिए ये दोनों कलर मिक्स करके ऐसे बनाने पर बहुत ही अच्छा लग रहा है ये design. आप लोग को ये design कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you.